आपके भी प्याज के पराठे इसी तरीके से फुले फुले से बिना फटे फुटे बनने वाले हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। और ये वीडियो आप कहाँ से, किस स्टेट से, किस कंट्री से, किस गांव से, शहर से देख रहे हैं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना और kitchen Handi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। तो हमने तीन प्याज लिए जिसको बारीक कट कर लिया। तो चलिए इसको एक मिक्सिंग बाउल में डाल देते हैं और इसमें डाल देंगे हम तीन हरी मिर्चें बारीक कटी हुई, एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और ढेर सारा धनिया डाल देंगे। और इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए चलिए कुछ मसाले डाल देते हैं। तो आधा छोटा चम्मच हमने हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला इसमें डाल देंगे और एक छोटा चम्मच जीरा हम इसमें डाल देंगे और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर भी हमने इसमें डाल दिया है। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो नमक के वजह से ना जो इसका प्याज है वो पानी छोड़ता है, तो इसलिए हमने इसमें आधा कप पोहा डाल दिया है। तो ये मैंने पोहे को अच्छे से साफ़ कर लिया था, लेकिन ये सूखा ही पोहा है, इसको गीला नहीं किया गया है। इसके साथ में हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो लेकिन अब ये स्टफिंग है ना अभी पूरी तरीके से तैयार नहीं हुई है। तो चलिए एक पैन ले लेते हैं और इसमें डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच तेल हमने डाल दिया है और इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच हम बेसन, जो चने का बेसन आता है ना वही हमने डाला है। गैस का फ्लेम कर देंगे बिल्कुल लो और लो फ्लेम पे इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि ना बेसन की ना भीनी भीनी सी खुशबू ना आने लगे। तो इसको पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो गया है और भीनी भीनी खुशबू जो है वो हमारे पूरे घर में भर गई है। तो मैंने बेसन को बहुत ही बढ़िया सा भून लिया है, इसका कलर भी देख सकते हैं हल्का हल्का चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं जो हमने प्याज और जो हमने पोहे का मिक्सचर रखा है ना वो हम इसमें डाल देंगे और इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। हमने जो गैस का फ्लेम है ना वो मीडियम ही रखा है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद थोड़ा सा इसे हम दो मिनट और पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। और ये हमारी जो स्टफिंग है ना बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई है। तो चलिए इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए ना एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डाल देते हैं। ये जो Piyaz ka Paratha होता है ना थोड़ा तीखा होता है, इसके लिए मैंने थोड़ा सी मिर्ची है ना वो थोड़ी ज़्यादा डाली है। तो चलिए अब हम उसको सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डालते हैं जिसके वजह से इसका जो पराठा है ना वो और टेस्टी होने वाला है। तो इसमें हम डाल देंगे आधा बड़ा चम्मच आमचूर पाउडर और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम अपने गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद। हमारी स्टफिंग जो है वो हो गई है तैयार। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं और अपना आटा गूँथ लेते हैं। तो मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है, जो हम रेगुलर रोटी खाते हैं ना वही वाला ये आटा है। इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच हम नमक डाल देंगे और इन सबको हम कर देंगे अच्छे से मिक्स।
तो हमें आटा गूँथना है तो हम थोड़ा थोड़ा पानी लेके, नॉर्मल पानी है, थोड़ा थोड़ा पानी लेके जितनी आवश्यकता है ना उतना हम पानी लेके नरम मुलायम आटा इसका इस तरीके से गूँथ लेंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच तेल और तेल के साथ में इसे हल्का सा और गूँथ लेते हैं हम, ताकि ना ये सूखे नहीं आटा हमारा, यानी पापड़ी ना बने इसके ऊपर। तो इस तरीके का हमने नरम मुलायम आटा गूँथ लिया है। तो चलिए एक बड़ी सी लोई लेंगे, क्योंकि हम paratha बना रहे हैं ना तो पराठे थोड़े से मोटे रहते हैं तो खाने में अच्छे रहते हैं, क्योंकि इसके अंदर की जो स्टफिंग है ना जब वो मुंह में जाती है तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इस तरीके से हमने इसे बेल लेना है। तो ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है, बस जैसे पूड़ी बेलते हैं ना बस उतना ही बड़ा इसे बेलना है। अब हम इसमें रख देंगे ना दो बड़े चम्मच स्टफिंग, या आप जिस तरीके से आपको भरने में इजी लगता है ना उस तरीके से भी आप इसे भर सकते हैं, स्टफिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसे प्लेट लगाते हुए ना इसके ऊपर का जो ओपन पार्ट है वो हम बंद कर लेंगे। तो जिस तरीके से हम मोमोज़ बनाते हैं ना, देख सकते हैं बिल्कुल वैसा ही बना है। और इसका ऊपर का जो एक्स्ट्रा आटा है वो निकाल देंगे और इस तरीके से हाथ में लेके इसे स्मूथ कर लेंगे। अब हम इस पर डाल देते हैं थोड़ा सा ना सूखा आटा और इसको हम ना अच्छे से थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे ताकि इसको बेलने में इजी रहे और हमारा जो paratha है ना वो फटे नहीं। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा इसे बड़ा इस तरीके से हाथ से बड़ा कर लिया है इसको। अब हम थोड़ा सा सूखा आटा इसके ऊपर लगा लेंगे और सूखा आटा लगा के ना इसको बेलन से हमें बेल लेना है। ज़्यादा पतला इसे नहीं बेलना है, थोड़ा सा मोटा ही इसे रखिएगा ताकि इसको खाने में इसका जो स्टफिंग जब मुंह में जाएगी ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो थोड़ा सा इसे हम मोटा ही रखेंगे। आप देख सकते हैं हमारा जो paratha है ना वो भी फटा नहीं, कितने इजीली हमने इसको बेल लिया है। चलिए इसे अब हम गरम तवे पे डाल देते हैं और इसे उलट पुलट करके इस तरीके से हमें इसे पका लेना है। इस पे चाहें तो आप घी, बटर या तेल भी आप लगा सकते हैं। मैंने घी का इस्तेमाल किया है, इससे जो इसका टेस्ट है ना वो बहुत बढ़िया आएगा। और इसे हमें तब तक पकाना है ना जब तक दोनों साइड ना थोड़े क्रिस्पी ना हो जाएं। जो पराठे होते हैं ना थोड़े से उनका ऊपर का जो आउटर पार्ट है वो थोड़ा क्रिस्प रहता है ना, तो खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। आप देख सकते हैं कितना इजीली, कितने आराम से हमारा जो paratha है ना वो फूल गया है। इसी तरीके से आप भी बनाएंगे ना तो आपके भी पराठे ना एकदम फूले फूले से बनेंगे। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल। तो देख आपको मैं दूसरा भी paratha बना के दिखाती हूँ, देखेंगे कि ये paratha भी हमारा बहुत ही आराम से फूल जाता है। तो हमने घी इसके ऊपर लगा लिया है। घी जो है वो थोड़ा आप अपने खाने में ऐड करिएगा, जिससे ना आपकी आई साइट भी अच्छी रहेगी, हड्डियाँ भी मजबूत होंगी। बस ओवर ईटिंग नहीं करना चाहिए घी का। एक से दो चम्मच हम रोज़ अपने खाने में यूज़ करेंगे ना तो हम हमेशा हेल्दी रहेंगे। तो ये देख सकते हैं हमारे जो पराठे हैं कितने बढ़िया से फूलना शुरू हो गए हैं। तो आटा गूँथने के टाइम ये ज़रूर याद रखिएगा कि जो आटा आप गूँथेंगे ना वो अपने जो हम रोटी का आटा गूँथते हैं ना, उससे थोड़ा सॉफ्ट रहेगा ना तो आपके पराठे जो बनेंगे बिल्कुल नरम मुलायम से और बिना फटे फुटे बनने वाले हैं। तो इसी तरीके से हम अपने सारे के सारे जो पराठे हैं ना, वो बना के तैयार कर लेंगे। तो आपने देखा कितनी सिंपल रेसिपी है प्याज के पराठे की, बिना फटे फुटे कितने फूले फूले से हमारे ये पराठे मिनटों में बन के तैयार हो गए। अब आपको जब भी खाने का मन करे ना तो इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करिएगा और उसके बाद आप बताइएगा कि आपके पराठे हैं ना वो कैसे बने। तो इसी तरीके से मैंने अपने सारे के सारे जो पराठे हैं ना वो बना के रेडी कर लिए हैं और इसे हम सर्व करेंगे। आप चाहें तो रायते के साथ आप सर्व कर सकते हैं या फिर हरी चटनी के साथ, आपको जैसा पसंद है ना। ये रायते और हरी चटनी के साथ तो बहुत ही लाजवाब लगते हैं और आप देख सकते हैं इसकी जो स्टफिंग है ना कितनी बढ़िया लग रही है और ये हमारा पराठा जो है ना वो कितना झटपट से बनके तैयार हुआ है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो ना तो सब्सक्राइब कर लें, शेयर करिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स इसी तरीके की सिंपल और यमी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.